अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सबको पता है कि पाकिस्तान में कोविड नाइन्टीन की बिगड़ती हुई सिचुएशन की वजह से एग्ज़ाम्स को जो है वो कैंसिल कर दिया गया था और यही कहा गया था कि स्टूडेंट्स को नेक्स्ट क्लासेस में प्रमोट कर दिया जाएगा। लेकिन स्टूडेंट्स को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया जो है वो इंट्रोड्यूस नहीं करवाया गया था और इस सिचुएशन के मुतल्लिक काफ़ी स्पेकुलेशंस या मिसअंडरस्टैंडिंग्स जो हैं वो गर्दिश कर रही थी। लेकिन आज मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से एक फॉर्मल नोटिफिकेशन आया है कि स्टूडेंट्स को वो नेक्स्ट क्लासेस में कैसे प्रमोट किया जाएगा। तो तमाम स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम्स हुए बगैर जो है वो नेक्स्ट क्लासेस में प्रमोट किया जा रहा है। जो नाइन्थ के और फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स होंगे, यानी नवीं जमात और ग्यारहवीं जमात के जो स्टूडेंट्स होंगे, उनको as it is next classes में प्रमोट कर दिया जाएगा, क्योंकि उनके एग्ज़ाम्स अभी हुए नहीं थे नवीं जमात के और ग्यारहवीं जमात के, तो उनका जो रिज़ल्ट बनेगा वो उनकी नेक्स्ट ईयर जो एग्ज़ाम्स होंगे उनकी परफॉर्मेंस पे उनको जो है वो मार्क्स दिए जाएंगे नाइन्थ के और फर्स्ट ईयर के। और जो दसवीं जमात के तालिब इल्म हैं और जो बारहवीं जमात के स्टूडेंट्स हैं तो उनको उनके प्रीवियस रिज़ल्ट्स के ऊपर मार्क्स दिए जाएंगे और उनके प्रीवियस रिज़ल्ट्स में तीन फ़ीसद इजाफ़ा करके उनको मार्क्स दिए जाएंगे। मसलन अगर जो दसवीं जमात के स्टूडेंट्स हैं उनके नाइन्थ में अगर किसी के सिक्सटी परसेंट मार्क्स थे तो अब उनको सिक्सटी थ्री परसेंट मार्क्स मिलेंगे। इसी तरह जो बारहवीं क्लास के जो स्टूडेंट्स होंगे उनके ग्यारहवीं में अगर किसी के सिक्सटी परसेंट मार्क्स थे तो अब उसको सिक्सटी थ्री परसेंट मार्क्स जो है वो मिलेंगे। और वो स्टूडेंट्स जो इम्प्रूव करना चाह रहे थे तो वो इम्प्रूवमेंट के लिए जब भी जो हालात फिजिबल होंगे, सितंबर में या अक्टूबर में जब भी हालात फिजिबल होंगे तो वो लोग इम्प्रूवमेंट के लिए एग्ज़ाम्स में अपीयर हो सकते हैं। इसके अलावा वो स्टूडेंट जो फोर्टी परसेंट से ज़्यादा पेपर्स में जो है फेल थे उनको आगे प्रमोट नहीं किया जाएगा और उनको फिर जब भी हालात फिजिबल होंगे उनको एग्ज़ाम्स में अपीयर होना होगा। इसके अलावा कोई स्टूडेंट्स जो एक पेपर्स या दो पेपर्स कुछ स्पेसिफिक पेपर्स में अपीयर होना चाह रहे थे, जिस तरह के मेडिकल के स्टूडेंट्स जो हैं वो एडिशनल मैथमेटिक्स में फॉर एग्जांपल अपीयर होना चाह रहे हैं, या फिर वो स्टूडेंट्स जो प्री इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं लेकिन वो बायो के साथ अपीयर होना चाह रहे हैं, वो भी सितंबर में या अक्टूबर में एग्ज़ाम्स में अपीयर होंगे। तो ये अपडेट था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से, एंड I hope के इस नोटिफिकेशन के बाद स्टूडेंट्स के माइंड्स में जो कन्फ्यूजन्स थी या जो क्वेश्चंस थे वो काफ़ी हद तक क्लियर हो गए होंगे।